ने नई दिल्ली निजामुदीन और अपना आनन्वियार चट पर उपर ऐसा पहली पार इंतिजाम देखा है के एडिसनल टेंट लगा अगर के मोधी सरकार ने यात्रियों के लिए सुविदा दी है बोजन दे रही है चाय दे रही है आर्प्याफ गोदी में ले जा रही है मै खुद मैं गया मेरे इस्तिजार को छोड़ने के आर्प्याफ के जवान ने बुद्र महिला को गोदी उठा करके डिबें बिठाया अरे भाई आले इंदियार वहां से प्यार की सब्ट्रेने चलती है अबेकार में हमारा प्रोग्राम भी तुम्हां मैं आया मैं मैं आया मैं अजनाथ सिंग जी हो या किसी ने इस तरह का कोई मुद्दा नहीं उठाया है चाहे वो राम या ताजमहल का मुद्दा हो या फिर टिपू सुल्टान का मुद्दा हो कोई किसी बड़े नेता ने नहीं हमेशा कंडेम किया है इस मुद्दे को जहां तक छोटे-मोटे नेता है यह समुद्दे को उठाते हैं हवा देने की कोशिज करते हैं संगीत स्वाम बहुत परे निता है और हमेशा को संगीत स्वाम की बातों को आदितनाथ ने तुरंट ठुकरा दिया था आदितनाथ जा भी रहें ताजमहल घुमने के लिए 26 नमंबर को जा भी रहें था जहा लिए और कि इनको नहीं है अभी जो प्यालीटी है जिनके पास टैलेंट है उनको नोकड़ी की कमी नहीं है अपने आपने आपने उन करेंगे उनको नोकरी मिलेगे ना कौन अलटे बात है अग़र हम इतिहास त Nord Smita ने इतिहास को बाइब बाइब एक विड़े मेरी बास तुले यार राजीम नाम है मेरा अच्छ चुनावी भाचन हो रहे थे अगर इसको गलत तरह का गया अगर कोई आया कोई आया हमारे माँ बेहनों की बलतकार किया साथ साल आठा साल के बच्ची का बलतकार किया और उसके नाम से आप अ सिंदे में 25 काल खंड में किसी भी आकरांता के द्वारा अगर इतियास च्छ चाल गुआ हो तो उसको उसका नाम अ कि यह मैं आपते यह कह रहा था मैं यह आपसे कह रहा था जब भाशन दे रहे थे दो करोड का लाधा कर रहे थे तब ये बात कहीं थी कि हैं बाद करेंगे कॉंधी वाली बात की यह कहीं थी बात अरे भाई मैं जादा बोलता है बोले जादा क्या तु हुथ को पत्यास को पता है कर अक्बर तो सब कुछ हो सकता है कि तुम्हारा यार कमलेश खंडेलवाल कि जितने भी राजा महाराजा हुए आपको जनतंद्र का मजा लेना चाहिए तक सरी त्यास सही लिखाई नहीं गया कहां क्या है अमें भी नहीं पता आज को किसी बुक्स में जाते हैं किसी चीज के लिए कुछ होता है किसी चीज के लिए कुछ होता है अब आन न कर लेहां बहुत आराव से पत्रसार किति तीन तिल्याग पर वाट सॉप और मोबायल के दूजह लोग तयलाग दे रहे हैं यह और तो के साथ अप राद कर रहे हैं जबकि जनाबर रसूल रियुद्स आप तो कम से कम जमीन पर रहें आपके मुझसे ज्यादा बेहता रहें आप कम से कम आप ऐसा एक कोई मुद्दा ढून लाएं हैं जो जिसके पैर जमीन पर है मेरा तो उपर आसमान पर उटका हुआ मैं औरतों के साथ रहूंगा यह मामला कोट में गया है कोट का मैं साहिलूट करता हूं और इस सरकार को भी साहिलूट करता हूं कि अभी तीन तिलाग पर बेंड लगा है और अल्ला के रसूल का यह फर्मान है कि एक महीना में एक तिलाग और तीन महीना में तीन तिलाग होता ह औरतों के साथ अगर इंसाफ बे इंसाफी हो रहा है उनको जेल होना चाहिए क्या वात है जलाब कहां के रहने वाले हैं मैं पच्छमी चामपारन बिहार के रहने वाले हैं मेरा नाम खुर्शिद आलम है साथ निश्चत तोर से नो डाउट नो डाउट खुर्शिद आलम साथ के लिए क्लैप होना चाहिए और ये जिस तरह की इनों ने बात रखी साफगोई के साथ बहुत कम सारे लोग कम मर्द होते हैं जो ऐसी बात रखते हैं साफ रखना चाहिए सर और उसके साथ हलाला जो तो रखे हैं ये बिल्कुल हराम है तीन तीन तलाग कि इन तीन महिने के बाद और तीन बार वने के बाद हलाल हिज्ण का मुद्धा ये जो इन्होंने मुद्धा रखा लेकिन मुठी का मुद्धा मैंने बता दिया बेसबरे इनसान है कि हमें तीन साल में तसली नहीं है तसली तो रखो थोड़े साल थोड़े टाइम के लिए जरूर सुदार आएगा सुदार के लिए ही सब कतम उठाए गए अगर हम चाहे के आज दूसरी स्टेट दूसरी गवर्नमेंट ले आए और फिर तीन साल बाद यही नतीजे होंगे आपस में तो हमको सब्र रखना चाहिए तसली रखनी चाहिए तीन साल हुए जी मैं आपके जो हमारे मेहमान मौझूद है मैं उनसे आपका तारुफ कराना चाहूँगा राच का जो मुद्दा है उससे आपका रूपरू कराना चाहूँगा हमारे साथ नवीन कुमार जी मौझूद है बीज़ेपी का पक्ष्रकने के लिए विज़ेशन करतिवारी जी का पक्ष्रकने के लिए मौझूद है आलोग शर्मा जी कॉंग्रेस का पक्ष्रकने के लिए मौझूद है हमारे साथ मौणा अतार हुसाइन मौझूद है रसूल बहुत शुक्रिया जनाब हमारे साथ मौझूद है यह से जलानी साब जो कि कुछ दिर बाद आएंगे लेकि करने की बात करते हैं लेकिन हम कभी एक यह बात नहीं करते हैं कि अगर यह बोला कि दो बच्चे हैं जो हमारे देश के ठेकदार लोग है उनके एक भी नहीं है वह उनका देश कभी का स्कॉन करेगा आज भाईया जी कहिन हो गया आज खताम आज भाईया जी कहिन खताम यहीं से आज जंता बहुत बोल ली आज नेता लोग कहरें कि दो बच्चे तक बात आ गई इसके नाजने आज कि आगे कहां चली जाए हालो जी परेशान मत हो यह मैं बुद्धे पही लोटता हूं और अतार हुसान जी आपको खड़ा करना चाहता हूं कि यह आखिर जिसने कहा कि यह इतिहास की राजनीद क्यों करते हैं लोग यह इतिहास कभी भी किसी के लिए सचा नहीं होता हर वेक्ति अपने एदबार से इतिहास लिखता है और इतिहास रचाज मेरे नजदिक टीपु सुल्तान ना हिंदू ना मुसल्मान मेरा कहना है दो महान वेक्तियों के तोर पे श्रीपु सुल्तान को अगर देखेंगे पह पी मिल जाएगी जहां वह शंगेरी शंगंत कर अजारिय के पैरों में बैठके वह दमीन देरें दूसरा स्टीपु सुल्तान की राइधानी का नाम स्रीरंगा पत्नम था जो भगवान विश्णू के नाम पे सिरंगाम था उनके महल के परिसर के अंदर अंगनातर मंदिर थ सूरिय वन्शी राजाओं का निशान यानी सूरिय था उसकी जो बैठक ती उस पर मौर नहीं था उंट नहीं था बलके महाब साथास दूर्गय की सवारी शेर था उसके अलबाद दूसरा नाम है उस महानवेक्ति का नाम जिसका नाम है एपीजाबूलकलाम एपीजाबूलकल इसलिए मेरा कहना यह है अगर आप इतिहास में जाएंगे इस यहीं पर 84 के दंगे भी हुएं अगर इतिहास में जाएंगे यहां 2002 के भी दंगे हुएं लेकिन इतिहास को जो हमेशा होते हैं और कि आला आपके मंद्री क्यों विरोध कर रहा यहां जो कहते हैं इसलिए वो नाशनलिस्ट नहीं होसकता कीपु स्लिटान आता ही था बलतकारी अत्याचारी दूरचारी था जिसमें कोई शक नहीं है एपी जबू किलाम की किताब को आग लगा ये अरे जिस व्रेक्तिक को अइंस्पायर करने वाला ओला टीबू स्लिटान हो जिस एपीज अबुलकलाम के आप हिस्ट कर रहा है और वो ही एपीज अबुलकलाम कर रहा है कि मुझको प्रेरित करने वाला टीपु सुल्तान आग लगा दिजे उस किताब को 1999 में कीपुल सुल्तान का दिहां तो गया और वो एपीज अबुलकलाम साब को प्रेरिट कर रहे थे अरे अरे आप सच बोलने तो सुनो ना अरे तो मेरी सुनों जोस किताबों में लिखावा है आपकी किताबों में साफ साफ लिखा है अगर वो शंक्राचारे के पास तब गय जब उसने हिंदों को मार मार के शम्चा गड़का अगर विंग ओफार में जो भी जा पुलकलाम नहीं लिखा या तो यह पत्से इस्तिवा दे देंगे यह मुझको सरयाम जो सदा देंगे में ले लूँगा विंग फार में लिखा है उसमें साफ साफ लिखा गया कि प्रदार चाहरे के पास तब गया जब मुसल्मानों के मुल्यों ने धर्माचारे ने उसको बताया कि तुमने इतने मंदिरों को तोड़ दिया ते लोगों को मार दिया उसके बात सुन लिखे अकर आप पूरे दक्षिन भारत में कभजा करना चाते हो तो आपको संदू प् वे उस प्रकार से बात करते हैं कॉंग्रेस को क्या जुरत पर दिये ऐसे लोगों कुछा करके यह तमीलों की बात कर रहा है ना अभी तमिल में एक फिल्म बनी है और तमीलों के बारे में क्या कुछ इनके नेताओं ने कहा जो फिल्म बनी है और कावेरी विवाद के जमाने मे कावेरी विवाद में कावेरी विवाद में क्या कुछ इनके नेताओं ने कड़ा तुनिया जांती में टीपो सुल्टान के बारे में किसी भी लेकत ने अच्छा क्यों नहीं लिखा प्रतीक जी सतर साल पहले देश आजाद हो गया लेकिन देश के आजाद हो थी भारत का इतिहास गुलाम हो गया भारत के हीरोज गुलाम हो गया और उसका कारण है कि उत्तर भारत में आप औरंग जेप के नाम लेते हैं और दक्षिन भारत में आप टीपो सुल्टान का नाम ल व्हेस के लिए नटेंग के लिए को इंतर लिए व्हेस्टान का कैसे से उध्वाइब बता सकते हुआ आप मेरी बताओ ना आपके तरह जब जब जितने राजे लड़े सब अपने लड़े दुनिया जानती है कि राजपुता ना आबस में लड़ते थे आज तक लड़ ले हैं हमारा कहना है उस वक्त जो भी वेक्ती जितने फ्रांस की मदस्ते अंग्रेदों को भगाने की कोशिश की भारत की जमीन से और टीबु सुल्तान को बहर का था भी नहीं तीज़ी पुष्ट पो जाके हिंदू था तो भाईया वो तो तुमारे घरवाप्ती करवाने वाला व्यक्ति तो मुझे को क्या कह सकते हैं जहां से लड़ने वाले लोगों के बारे में बात को निकरते हैं नहीं बहस तमाम पानी बहा मैं जानना चाहता हूं आप कहते हैं वो अंग्रेजों के खिलाफ लड़ा और वो स्वतंता सेनानी था पहला टीपु सुल्तान उसकी जहनती मनानी चाहिए करनाटक सरकार फैसला करें जहां तक टीपु सुल्तान की जहनती की बात है बीजेपी के तीन मिनिस्टरा है इसमें दिखा दीजेए दो एक्स मिनिस्टर है जो टीपु सुल्तान की जहनती मना रहे हैं यहां यह आकर अपनी बड़ी-बड़ी बात्य बातें कर रहे हैं इसमें कौन-कौन खड़े हैं इसमें जग्दिश शेटियार खड़े हुए इसके बाद दूसरा फोटो यह यह दूरब यह दूरब पाजी यह दूरब पाजी टीपू सल्तान की जैन्ट वह मेरे फोटो है मैं तारिक के साथ बता रहा हूं तीसरा एक यह तीसरा फोटो है इस फोटो में एक आरेसस का बहुत बड़ा आदमी जो वर्तमान में भी MP है और पहले मंतरी था वो टीपू सुल्तान के द्वारा जो पंचलिंग मंदिर बनाया गया उस मंदिर के बाहर खड़ा होके वोटो खिच्वा रहा है मंदिर बनाया के टीपू सुल्तान ने मुझे समझ नहां था कॉंग्रेस को यह यह नीती कहां से आई उनीसों तेक्तर में इंदरा गांधी जाकर मखमल की चाहदा चड़ाती है वहाँ पर अरे तुम मुस्लिम वोटों के लिए क्या करना चाहते हो अरे देश के अजादी करलने लड़ने वाले भगस सिंग्राज गुरू सुखदेव असवा कुला का के बारे में तो नहीं नही पर बहुत पर बहुत है इस शो को हिंदू मुसल्मान मत करवाईए अगर यहाँ पर कोई भी फैक्ट मेरा गलत होगा जो सजा जनता देगी मैं बुक्तूंगा यहां पर जो मंदिर है इस मंदिर के उपर जो कन्नड में लिखा है मैं वो भी पढ़ देता हूँ उसमें लिखा पंच लिंग स्वामीना सनदी टीपू के सनदी जो मंदिर जो बनवाया है वो टीपू सुल्तान ने शिवजी का बनवाया ये कन्नड में लिखा है इसके उपर और इसके बाहर एक नड़ यार सुनना ना यार एक मंदिर नहीं टूपा है जबरदस्ते हीं को मस्लिम मत करो यार यार ये वो व्यक्ति है जो RSS का बड़ा लीडर है इसका नाम आचारिया ये वहां का एक्स मिनिस्टर रहा है और आज भी उस मंदिर के अंदर जो पूजा होती है वो टीपू सुल्तान ने जो बरतन और मुर्तियां दी और लोटा दिया शुरुआत वहां से होती है इसका नाम है लाइफ आप टीपू सुल्तान उसका जिक्र बहुत जरूरी 1964 में उसमें लिखा है कि उसने तब मालावार ख्षेत में एक ले एक लाग से ज्यादा हिंदूों का और इसाइयों का कतले आम करवाया ये टीपू सुल्तान के बिशह में इस किताम में लिखा है य बहुत तेज है बाबुजी कुछ समझ में आ रहा है जो मुद्दा है वो यह है कि जी हां शम्चीर है टीपू सुल्तान की उसी पर मुद्दा जिया टीपू की जो तलवार है उस पर ही वार ही वार है और यह सवाल यह कि जो टीपू की जैनती मना रही है कॉंग्रेस वहां पेकरनाडगा में उस पर सवाल खड़किये हैं बीजेपी ने कहा कि वह अत्तार है वह रेपिस्ट है उसमें मंत्री का कहना है तो लिहाजा उनके जैनती बनाने में प्रोग्राम में जानवे में शरीक होने में उनको अपति है वो नहीं जाएंगे लेहाजा उन्हें ना किया मैसूर राज के साशक भी टीपु सुल्तान को लेकर केंद्रि मंत्री अनत कुमार एक्ड़े ने टीपु को हिंदू विरोधी करार दिया करनाड़क सवकार्दु वराज युद्कारकम पर आपति जताई हैं यह सवाल है हमारे महमान लगादार मौजूद है लेकिन चं में इतिहास है जिसको बदलने की या उसको चुपाने की या चेंज करने के कोशिष किया है सब्सक्राइब बीजए पीजए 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 पीजिए अटेंशन जाता हूं आप लोगाँ काप्लीज तो मैं यह पूछना चाहता हूं कि जिस तरह से अभी बीजेपी हो या कोई सभी संगठन हो जो की इतिहास का विरोध कर रहे हैं या इतिहास को बदलना चाहते हैं और अभी इतिहास को गाली दे रहे हैं तो मैं यह पूछना जाता हूं कि क्या फ्यूचर में यह लोग भी यही चाहते हैं कि देश आगे आने वाली पीडी या अगले चुनाओं के बाद जनता वापिस बीजेपी को गाली दे कि इन्हों ने अपनी सरकार के वक्त में काम ना करके और लोगों का विरोध मतला इतिहास को बदलने की कोशिश की चाहे चाहे अगले एक एलेक्षन में कांगरेज जीरो पर आजाएकि जीरो पर मोधी जी है देश है नहीं तो कुछ भी नहीं है मैं मुद्दा नहीं उठा रहा हूँ मैं वो जो लिखा है वो पढ़ रहा हूँ और पढ़ता हूँ कि टीपु सुल्तान ने साइद अब्दुल्दुलाई और जमान खान के नाम से एक पत्र लिखा उसमें लिखा कि इस बैगंबर मुहमद और अल्ला के करम से काली कटके सभी हिंदुओं को मुसल्मान बना दिया है कि एवल कोचिन स्टेट के सीमावर्थी इलाकों कुछ लोगों का धनुपर उतन वहीं निकराया जाजाज़का मैं जल्दी इसमें भी काम्याबी हासिल करूँगा अब इस प्रकार का जिसने काम किया हो उसको महिमा मंदित करना ये इतियास का अत्मान है मुझे लगता है कि टीपु सुल्तान को महिमा मंदित करके इतियास का अत्मान किया गया है उसको यहाँ पर जैसे अरोंग जेब आप जहुए भाबर रोड साँसा रोड औरंग जेब रोड यही बार्त में यही महांपुरू नहीं भारत को आज़ादी दिलाने से लेकर ऑर मुगलों से आप तुप्धल लीजे हैं नहीं वही तो कर रहे हैं इसी के भी रोग नो हुझ हमारे बीजीपी की परवक्ता भी कह रहा है थे के कांग्रेज को भगत सिंग याद नहीं आए मैं इनको याद दिला दू जब ही केंदरे में और सारे हसन कटो ने इन से मिलके कहा कि जो पंजाब का हमारा एरपोर्ट होता है चंदीगड़ एरपोर्ट का नाम जो सरुसम्मती सब दलों पंजाब में चंदिगर एरपोर्ट का नाम सरदार भगत सिंग के नाम पर कर दिया जाए उस मौके पे यह अकेली सरकार थी जिन्हों प्रणे प्रणे उनके नाम पर रखना चाहते हैं यह तो इनकी देश्वक्ति यह प्यार जवाब मैं जाओंगा मैं लोगे जरूर जी जिए जिना लियाकत भाई बोलना चाहते हैं उसके बाद आलोग जी सबकी हो लिए ना असब क्यों हो लिए पहले तो मैं उनका ट्रीबू तो उनको कुरान याद थी और वो पांचो टाइम नमाज पढ़ते थे पाबंदी से यह तो उनका व्यक्ति आप एक बात बताओ जी जो हाफिज जो कुरान का जो पांचो टाइम की नमाज पढ़ता हो वो आदम को गलत काम करेगा चार बार उसने अंग्रेजों को हराया है पांचवी बार जब हरा रहा था तो मराठाओं ने और निजाम हैदराबाद ने एन वक्त पर उसको धोका दिया इसलिए वहारा वरना अठारा उन्हां सत्रासो सत्ताओन में ही सत्रासो सर्सट में हिंदुस्तान आजाद हो जाता जो यह कहने अपने लिए लग रहे थे अर लेकिन अंग्रेज यहां से निकाल देते अगर निजाम हैदराबाद और मराठा उसको एंट वक्त पर धोका ना दे तो वह आजादी हमको 90 परस पहले मिल गई होती और आगे कि सुन लो अर्भी फार्सी का विद्वान था और और वह जो है ने जी लंद फस्ट देखे मैं अपिक चेनल पर देखां डेकाई मैंने आपने देख नेल पर है 161berry आप उसमे मैं आप मैंने देखआ है जो रॉकेट मैन 200 में टीपु सुल्तान है नहीं ठ bride live के जो है लब अभर्टरी जब उसको ले गया है उसके टक्निको अंग्रेज ऑन लंग अडीरे सवने लिप ऐस सुल्टान का फोटो लगा रखा है इस से ही मिजाहिल बना जो बात कर रहे ना यह पी सुल्टान की तस्वीर को अपनी सेंस मैं मैं सीधा सवाल आपके बात यह है कि बीजेपी वाले गलत विरूद कर रहे हैं यही तो कहना चारे हैं अपके करके नहीं है 25 क्रोड मिसल्मानों को गवा रहे हैं इनका परसाशन देखो मैं पहले बार से कह रहाँ परसाशन इमान दार है पहले पहला के मुकाबलम है मैं किसी का मौदी जी मानदार रहे बिल्कुल इमानदार है तो परिशासनिक और से जिते कोई शक नहीं है आपको अगर जो लोग अंग्रियों जो से लड़े मारा आप यह दो नहीं पहांच बोलना है आज आपको जवाब पूरा पानी पी के दीजेगा पानी आप पीजे पहले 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 पानी मिलाई पानी प्रिश्व को जवाब पूरा पानी पिलाया है तो कि क्या है कि देश की गरीबी अटाना है और अकबर को महान पता करके ये गरीबी दूर की उन्होंने इतिहास एक मिने डालोंगी इतिहास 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 उसको कभी नहीं माप करता है जो इतिहास के साथ खिलवार करता है सतर साल तक इतिहास के साथ आपने खलवार किया देश के हीरो जो थे उनको अपमानिद किया उनको नेपस्थे में ड की सपी नेता के रहें कि सोनिया सोनिया जी राहूल जी माफी माणगे सोनिया जी राहूल जी माफी माणगे भी के नेता है क्वोंकी क्वी सिल्टाल हत्यारा घर बतांट является कंग्रेस थाली एक रही इला था चोड़े अरे तो आप छोड़ो ना, आप हम बता रहे हैं, जब आप जब देश का भला करने लगे, तब आपको कश्च होने लगा है, आप डेवलिमेंट की बात ने करेंगे, आप सदा जोए देश को पाटने के बात करें, अरे एक पागल का भिकास नहीं हुआ, एक पागल का भिकास आप सब के सामने एक बात कहनी हैं, और आप सब को पूरी जिम्मदाई और सच्चाई से एक बात बता दूँ, इस देश का आप सभाव देखिए, कि परम पूजिये स्वामी, यानि आदि जिसको कहते हैं, आप तो महंत हैं, महंत हैं, आदित्तेनात महाराद, जो इस वक्त पूपे के मुख्यमंत्री भी हैं, उनके जो मठ की जगा है, ये भारत की शान देखिए, भारत की आन देखिए, भारत की आन देखिए, भारत की आन जाते हैं, आरे भारत को भारत रहने दो, जिस दिन भारत को दावाए करोगे, ठगड़े पैदा हो जाएगे, लेकिन इति इतिहास मैं में लूए मैं आरा है उख स्कर्णाब चोहर एक मराप हों कर टीईपो सुल्तान का लुज़ू ए उसमें मरापा रहे थे जब वाग रहा थे मंदिर को तोड़ ग dosa Wall गई तकी तीईपो सुल्तान के अधनामी हो प्रतिके बाइब में आपके चैनल के माध़ने से पूशने चाहता हूँ कि बीजेपी के पास और प्राइस के पास हूर कोई मुद्धा नहीं है जब देखो हिंदू मस्लमान इंदू मुझाब्र को ऑदि करोड़ से नहीं है यहां पर पहस किसे जनाम किया मॉहमुद ऐसलिम यसी सी डिवेट में यह माद्दा मुद्ध यह मुद्धी दुरन सकते हैं मुद्ध सकते हैं करें पानी पीजिये वक्त में हार नजर आ रही है हलाकि चुनाओ अभी तारी नहीं आई है मेरी भी नजर वहीं है गुजरात पर इसको क्या होने वाला है व्याद में नजर आने वाला है लेकिन उसके बाद उसके बाद फिर भी बता दूमें यह मुद्दा किस ने उठाया यह कौ आपने नहीं जाएंगे तो आपने बनाये क्यों आप देश की अजादी से जुड़े वे लोगों के बारे में बात नहीं जाएंगे एक बात बताईए जब अभी इतिहास की बात कर रहे थे आठारह सो च्छे में बॉकलोन ने एक किताब लिखी है अठारह सुचे में प्रकाशित हुई है टीबु सुल्दान ने जहां-जहां शाष्चन किया उसके चेत्रों में जाकर गे उसने अपनी किताब में लिखा उसे लिखा एक करूर दुराचारी दमोनकारी और अविश्व अगर आपने देश की आजादी की सतंता सेनानियों की बात करनी है अगर आपने विकास की बात करनी है तो विकास की बात करो हम समते विकास की बात करना चाहते हैं किस देश में विकास कितना हुआ या तुब एक गाम करो आप विकास की बात तो करेंगे एक लिस्ट जारी करथो आप हम उन्हें उन्हें पर बात करेंगे पाकी नाब बात करें ये भी अपने आप में इतिहास बन गया है हमारा कहना ये लाहौर श्री राम के पुत्रों के नाम पेता लेकिन लाहौर का नाम आज तक कोई नहीं बदलता गा रामपूर का नबाप हमेशा मुसल्मान रहा लेकिन रामपूर का नाम नहीं बदला गया स्री नगर मुस्लिम भूल है लेकिन आज भी विश्णू के नाम पर उसका नाम स्री नगर है स्री रंगा पत्नम कल भी तो आज भी है हमारा कहना है शासकों के करमों से जनता को मत बाटो शासक जो करेगा ये जनता हमेशा जानती आप अच्छा करके दिखाओ ताकि कल हम आपक sus saos राओ ने लिखा है 173 पेज में लिखा है किए पलवार पर वुक्त श्र्तान लिखाया एक ये काफिरों को समाप्त कर देना चाहिए ये साशक की मूड यह है कि यहां काफिरों को समाप्त कर देना चाहिए हिंदू को समाप्त कर देना उसका महिमा मंद्द क्यों करना इन्हों ने कहा हिस्टारिकल फैक्ट पर बात करें मैं किताब का वर्णन कर रहा है और मैं परस्ट की बात कर रहा हूं 1073 1074 उनकी तलवार में और सिला लेक्ट में काफिरों को समाप्त करने आप 1073 1074 देख लिए मैं तो सीधे सीधे दावे के साथ कहता हूं कि पढ़िए जागाई इन्होंने का शीनकर का नाम बदला किया लेकिन आप ने कहा कि शाय जाहार अचाहर रोट को बदल देजे औरंगय ह्चाहर बदल दीजे बाबारोट बदल दी जे तो झिल्व दिल्वाप में डेसको जिस ने गुलाम किया छुन गुलाम करने ती विकासदर सहां जहां के जमाने में 25.5 थी और औरंग्जेब के जमाने में 24.5 चार थी ये ये जो है ना एक बताओ ये बेकार की बाते उठा उठा के ये जो है ना बरस्ताचारियों को सरकार देंगे दुबारा से फिर सरकार आएंगी ने जो वो बरस्ताचारों की आप आप परेंगा सब्सक्राइब लेकिन ऐसे लोग जो है नहीं मुद्दो को भटका के इनके संटर के मिनिस्टर ऐसी बात करता है यह समझे लिए सब करते हैं इन चीजों पर बैन लाएं इन चीजों को रोकें और विकास की और उसकी देश की तरक्की की बात करें और यह 125 क करने स्बतारे नहीं किया इस से पहले कंग्रेसमें बाध्वार बूसता हो तीन लाग क्रोन की ज़ब कई आप विकास की बाध करती हैं और विकास पागल नो है और व् ons यूद्ध यूद पैसńskने के कि तेज़ सिरकार इंसी लिए उसके साथ इसे में कोई शक नही будем कि इमानना है इसना क्यों करें तो विकास दे रहा है एक लाख क्रोण का जो मैट्रों तयार कर रहे हैं उसमें बारा हजार राजदानी एक्स्प्रेस बनेगा ठीक है आज के डेट में जाकर देखिए ट्रेन कंदर कितना धक्का दुपी हो रहा है आदमी कितना परसानी से आ रहा है जट पूचा के लिए देश के लूटा गोटाला हुआ तो उसको अंदर क्यों नहीं करते हैं अंदर क्यों नहीं करते हैं जी जनाब मैं हितेश सर्मा दिल्ली से हूं और भी दिल्ली के तीन बड़े स्टेशन है नई दिल्ली निजामुदीन और अपना आननद्वियार चट पर उपर ऐसा पहली अधियार पर इंतिजाम देखा है के एडिसनल टेंट लगा करके मोधी सरकार ने यात्रियों के लिए सुविदा दी बोजन दे रही है चाय दे रही है आर्प गोदी में ले जा रही है मैं खुद आप आननद्वियार मैं आनद्वियार में सवाल पूछ देते हो परतिक जी मैं नहीं कहा रहा है पूरा अखबार जो छप रहे हैं मैं खुद मैं गया मेरे रिष्टेजार को छोड़ने के आर्प के जवान ने बुद्र महिला को गोदी उठा करके डिबें बिठाया अरे भाई आनि बिहार की सब्सक्राइन चलती है अबेकार में हमारा प्रोग्राम म सब्सक्राइब है कि नरेंदर मोदी जी बहुत ही अच्छा काम कर रहे हैं आज अभी